जी हाल मस्के मकुम बरंजिश, बहार हिचरा बेचारा दिल है। सुनाई देती है जिसकी धड़कन, तुम्हारा दिल या हमारा दिल है। वो आके पहलू में ऐसे बैठे हम्म, वो आके पहलू में ऐसे बैठे कि शाम रंगीन हो गई है, कि शाम रंगीन हो गई है। ज़रा ज़रा सी खिली तबीयत ज़रा सी गमगीन हो गई है। बहुत ही फेमस हो रहा है ये गाना। वैसे तो बहुत पुराना है लता जी का गाया हुआ, लेकिन इस गाने के जो बोल हैं अगर आप उन पे ध्यान दें तो वो रिश्तों में खट्टे मीठे जो अवसर आते हैं उनके बारे में चर्चा कर रहे हैं। और रिश्तों में खट्टापन मीठापन आता रहता है, सॉल्ट एंड स्वीट ये दोनों आपको टेस्ट मिलते रहेंगे। हम भी रिश्ते बनाते हैं और रिश्तों में कई बार हमें ऐसी दिक्कतें आती हैं, चाहे वो हमारे माता पिता हों, भाई बहन हो, दोस्त हो, प्रेमी हो या पति पत्नी बच्चे, सभी रिश्तों में आप ये फीलिंग तो ज़रूर आएगी या आई होगी आपको कई बार या आ रही होगी। तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपकी ऐसी कौन सी आदत है जिसकी वजह से आप रिश्तों में परफेक्टली फिट नहीं हो रहे। मैं हूँ Rashmi Sinha, vastu consultant, numerologist and graphologist, और मैं आज इस एपिसोड में डिस्कस करूंगी आपके dateofbirth के बारे में कि आपकी ऐसी कौन सी बुरी आदत है जिसकी वजह से आप किसी भी रिश्ते में आराम से फिट नहीं हो पाते, उसे चला नहीं पाते और अगर वो चल रहा है तो वो लड़खड़ाता रहता है, या उस रिश्ते में बार बार आपको अड़चन आती है या बार बार आप दुखी हो जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस एपिसोड को। बने रहिएगा पूरे वीडियो में और अपनी आदतों से ज़्यादा दूसरों की आदतों पर ध्यान दीजिए, क्योंकि हमें अपनी बुराइयां तो अच्छी लगती नहीं हैं। इसलिए आप ये बताइए कि क्या आपके पार्टनर में या आपके जान पहचान में किसी में भी ऐसी आदतें आपने नोटिस की हैं। कमेंट सेक्शन आपके लिए फ्री है, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे Instagram पे जुड़ सकते हैं और आपके सजेशंस और आइडियाज़ के लिए आप मुझे ढेर सारे कमेंट्स करते रहिए। इसके लिए सो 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 thank you. और यहाँ तक मुझे पहुँचाने के लिए इस मेरी यूट्यूब फैमिली का फिर से एक बार स्वागत है। अगर आप नए हैं तो आपको बहुत सारा प्यार और दुलार। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम नंबर वन की। अगर आप किसी भी मंथ की फर्स्ट को, टेंथ को, ट्वेंटी एट्थ को या फिर नाइनटीन्थ को बॉर्न है तो डेफिनेटली आप हैं नंबर वन, यानी आपका जो बर्थ मूलांक है वो एक तारीख है। तो ऐसे लोग बहुत ही वैसे तो दृढ़ निश्चयी होते हैं, लेकिन प्यार में इन्हें हमेशा एरोगेंसी की वजह से प्रॉब्लम आती है। ये ओवर पावर करने की कोशिश करते हैं और इनकी एक आदत होती है कि ये देंगे बहुत, लेकिन जैसा चाहेंगे आपको वैसा करना पड़ेगा। तो ये जो डिक्टेटरशिप है, कह सकते हैं एक वर्ड, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, या ओवर इंडल्जेंस है, वो हमेशा रिलेशन को ख़राब करता है। तो अगर आप इस डेट के बॉर्न हैं तो याद रखिए आपको अपने रिश्ते से arrogancy, over expectation, over indulgence यानी ज़रूरत से ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट को दूर रखना है।
अब बात करते हैं नंबर टू की। नंबर टू यानी अब किसी भी मंथ की सेकंड को, इलेवेंथ को, ट्वेंटियथ को या फिर ट्वेंटी नाइन्थ को बॉर्न है। तो ऐसे लोग वैसे तो बहुत ही रोमांटिक और मधुर होते हैं, लेकिन बार बार इनका हार्ट ब्रेक होता रहता है, बहुत सारे मूड चेंजेस होते रहते हैं और अपनी बात पे कभी भी टिके नहीं रहते। स्टैंड ना लेने की आदत या कभी-कभी जहां आपको बोलना चाहिए वहां चुप रहने की वजह से आपके रिश्ते हमेशा कमज़ोर पड़ जाएंगे और लोग आपको छोड़कर चले जाएंगे। तो ऐसे सिचुएशन में याद रखिए, आपको कभी-कभी स्टैंड भी लेना चाहिए, स्ट्रांग होके बोलना चाहिए और अपने डिसीजंस पे बने रहना चाहिए। आप बार-बार अपने मूड चेंज करते हैं, कभी एक इंसान को अच्छा बोलते हैं और फिर बाद में उसी को बुरा बोलते हैं। ये आदत अपने से निकालिए और देखिए फिर आप रिश्तों में कितना आगे जाएंगे, क्योंकि रिश्ते निभाने में आते हैं। तो एग्जैक्टली मैं इनको 70 टू 80% मार्क्स देती हूँ रिश्तों के मामले में। अब बात करते हैं नंबर थ्री की, यानी आप किसी मंथ में थर्ड को, ट्वेल्थ को, ट्वेंटी फर्स्ट को या फिर थर्टीएथ को बॉर्न है। ऐसे लोग वैसे तो बहुत ही प्यारे होते हैं, एक्सप्रेशंस अच्छे होते हैं इनके, लेकिन इनकी प्रोकास्टिनेशन यानी हर बात में डीले करने की आदत, मिस्टिकल रहने की आदत, सारी बातें शेयर ना करने की वजह से इनका कम्युनिकेशन वीक पड़ जाता है और लोग इनसे दूर होने लगते हैं, क्योंकि ये सही समय पर सही बात नहीं कहते हैं और जब तक ये कहने आते हैं तब तक लोग उन्हें छोड़कर चले जाते हैं और ये अकेले रह जाते हैं। तो आप इतना डीले मत करें, इतना ज़्यादा भी समय ना लें किसी चीज़ को बताने में, या इतनी ज़्यादा भी बातें मत छिपाएं, या इतनी ज़्यादा बातों को क्या फ़ायदा बता के, ऐसा सोचकर आपने जो रिश्तों में दरार पैदा की है उसे दूर कीजिए। ये रिश्ते को दरार को बढ़ाता है और कई बार लोग आपको मिसअंडरस्टैंड करना शुरू कर देते हैं। अब बात करते हैं नंबर फोर की। नंबर फोर यानी किसी भी मंथ की फोर्थ को अगर आप पैदा हुए हैं, थर्टीन्थ को हुए हैं और थर्टी फर्स्ट को हुए हैं या फिर ट्वेंटी सेकेंड को हुए हैं, तो आप फोर्थ बॉर्न हैं, यानी आपका मूलांक है चार। ऐसे लोग बहुत ही रिश्तों में इमोशनल होते हैं, लेकिन स्ट्रिक्ट होने की वजह से, स्ट्रेट फॉरवर्ड होने की वजह से, बहुत ज़्यादा सच बोलने की वजह से और बहुत ज़्यादा शक करने की वजह से ये शक करते हैं। एक्चुअली ये बहुत ही सिक्के के दोनों पहलू देखने वाले वैसे लोगों में आते हैं, तो इन्हें सिक्के का बायां और दायां दोनों दिखाई देता है, मगर दिक्कत तब आती है जब ये सामने वाले को ये बात बता देते हैं। तो इसलिए रिश्तों में कभी-कभी ऐसी चीज़ों को अवॉइड करें जहाँ बात बिगड़ सकती है। आपको पता है सच क्या है, मगर इतना भी सच बोलना ठीक नहीं, क्योंकि हर इंसान में कुछ कमियां तो और कमज़ोरियां तो होती ही हैं। हमें रिश्तों को उनके साथ लेके ही चलना चाहिए। तो इस बात में एक वर्ड याद रखिए, just do compromise for few things and go ahead, otherwise रिश्तों में और कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब बात करते हैं नंबर अब बात करते हैं नंबर फाइव की, यानी किसी भी मंथ की फिफ्थ को, फोर्टीन्थ या फिर ट्वेंटी थर्ड को अगर आप बॉर्न हैं तो आपका मूलांक पाँच है। ऐसे लोग रिश्तों में जल्दी आ जाते हैं और जल्दी ही निकल भी जाते हैं, यानी ऐसे लोग रिश्तों को बहुत संभाल पाना इनके लिए मुश्किल काम है। बहुत ही मूडी होते हैं और फोकस बहुत कम होता है, तो बहुत जल्दी बहुत देर तक किसी की बात ना सुन पाने की वजह से या बहुत देर तक किसी के साथ समय ना बिता पाने की वजह से इनके रिश्ते ख़राब होते हैं। रिश्तों में जल्दी से मिनट मिनट चेंजेस जो ये लाते हैं या इनकी बहुत ज़्यादा जो लंबड़ी सोसाइटी है, इसकी वजह से इनका कंसंट्रेशन अपने किसी खास व्यक्ति के साथ कम होने लगता है और यही वजह होती है कि ये रिश्तों में कभी कभी कच्चे पड़ जाते हैं। और साथ ही रिश्ते बहुत सारे नए बन रहे हैं तो इसलिए पुराने रिश्तों को बचाना भी एक मेहनत का काम है। तो थोड़ा अच्छा रहेगा कि आप रिश्तों में फ़िल्टर कर लें लोगों को और सिर्फ उतने ही लोगों से जुड़े रहें जिनके साथ आपने रियली में जुड़े रहना है। अब बात करते हैं नंबर सिक्स की, यानी किसी भी मंथ की सिक्स्थ को, फिफ्टींथ को या फिर ट्वेंटी फोर्थ को अगर आप बॉर्न हैं तो आपका मूलांक छः है। और ऐसे लोग वैसे तो बहुत ही प्यारे होते हैं relationship में, लेकिन रिश्तों में ओवर एक्सपेक्टेशन की बहुत बड़ी आदत होती है। करेंगे भी बहुत और डिमांड भी बहुत करेंगे, बात बात पे इन्हें दुख पहुंचता है, इनका दिल बहुत जल्दी टूट जाता है। इतना दिल जोड़ना किसी के लिए संभव नहीं है। आपकी हर एक बात मानना या हर एक बार आपके इमोशंस को कोई कंट्रोल करे, ये पॉसिबल नहीं है। तो आपको ये सीखना चाहिए कि इतना इमोशनल हार्ट ब्रेक ना करें और लोगों से भी जुड़ें। ये क्या करते हैं, ये बिल्कुल एक इंसान के पीछे ही रहते हैं, जिसकी वजह से ये स्टॉकर भी नज़र आएंगे या ओवर केयरिंग या कह सकते हैं ओवर एक्सपेक्टेशन इनकी दिखाई देती है। अच्छी बात है अगर आप माँ बेटे के रिश्ते में हैं या आप भाई बहन के रिश्ते में, तो ये चल जाता है, लेकिन जब आप प्रेमी रिश्ते में होते हैं, प्रेम के रिश्ते में होते हैं, तब ये बात अच्छी नहीं होती। तो इस आदत को प्लीज़ अपने में से निकालिए और कोशिश करें कि आप ये केयरिंग औरों को भी दें, ताकि किसी एक इंसान को बोझ ना लगने लगे आपकी ये केयर। अब बात करते हैं नंबर सेवन की। नंबर सेवन यानी वो लोग जो किसी भी मंथ की सेवेंथ को, सिक्सटीन्थ को या फिर ट्वेंटी फिफ्थ को बॉर्न है। ऐसे तो ये लोग रिश्तों में बहुत आ, कम इन्वॉल्व होते हैं, इनका थोड़ा अलोन रहने का नेचर होता है और जल्दी से डिटैचमेंट इनमें दिखाई देती है। तो इमोशंस ज़्यादा डिस्टर्ब ना हो इस वजह से डिटैच हो जाते हैं। तो ये जो डिटैचमेंट है कभी बार सही समय पे नहीं होता और सही समय पे डिसीजन भी नहीं ले पाते, इसकी वजह से रिश्ते आ अच्छे रिश्ते भी इनके हाथ से चले जाते हैं और रिश्ते ना संभाल पाने की इनकी यह आदत ये ये शो करती है कि ये डिटैच रहते हैं या यही चाहते हैं वो रिश्ते टूट जाएं और इन पे ये ब्लेम भी लग जाता है। तो आप ये डिटैचमेंट वाले वर्ड्स ना बोलें, इतने स्ट्रेट ना बने, इतने स्ट्रेट फॉरवर्ड ना बने और लोगों को थोड़ा सा मधुर रहकर हैंडल करना शुरू करें। तो ये जो बैलेंस है, बैलेंस बनाइए, आपका प्रॉब्लम है बैलेंसिंग नहीं है आपकी, तो बैलेंस बनाइए। अब बात करते हैं नंबर एट की। नंबर एट यानी वो लोग जो किसी भी मंथ की एट्थ को, सेवनटीन्थ को या फिर ट्वेंटी सिक्स्थ को बॉर्न है। ये लोग बहुत ही लॉजिकल और एथिकल होने की वजह से किसी भी रूल को ब्रेक करने वाले लोगों से दोस्ती नहीं कर पाते। अब दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इतने रूल्स फॉलो नहीं करते या इतनी लॉयल्टी पे नहीं चलते, तो इनको लॉयल और रूल जो नहीं मेंटेन करेगा उससे ये रिश्ता नहीं बना पाते। इस वजह से बहुत कम रिश्ते बनते हैं।
और इनकी ये आदत रिजिडिटी, जो रिजिडिटी एक वर्ड है वो मैं कहूँगी यहाँ पर, ये रिजिड हो जाते हैं बातों पर और बात बात पे झगड़ा करना शुरू कर देते हैं। पहले तो प्यार दिखाएंगे, यानी एक्सट्रीम Love और एक्सट्रीम फाइट्स इनके रिश्ते में नज़र आता है। तो इन्हें ये कंट्रोल करना चाहिए कि याद रखिए, जब आप अपने रूल्स बनाते हैं तो वो सिर्फ वो आपके लिए होते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि आपके साथ रहने वाले भी उस रूल को फॉलो करें। तो प्लीज़ स्टॉप मेकिंग रूल्स, क्योंकि प्यार अनकंडीशनल होता है और वहाँ रूल्स की कोई ज़रूरत नहीं होती। अब बात करते हैं नंबर नाइन की। नंबर नाइन यानी आप किसी भी मंथ की नाइन्थ को, एटीन्थ को या फिर ट्वेंटी सेवेंथ को बॉर्न हैं। ये लोग रिश्ते निभाना बहुत अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा अपना देने लग जाते हैं, टाइम देने लग जाते हैं, अपना हार्डवर्क देने लग जाते हैं और क्या होता है नतीजा कि लोग उतना रिटर्न नहीं कर पाते। तो जो ये दे रहे हैं इतना इनको मिलता ही नहीं है, ये इनके दुख का कारण बनता है और बाद में ये रिश्तों से अकेले को छोड़कर अकेले चले जाते हैं। कई बार ऐसा भी देखा गया है कि ये इतनी ज़्यादा समाज सुधार करते हैं कि परिवार में जो लोग इनके लिए मायने रखते हैं वो पीछे रह जाते हैं। तो याद रखिए, रिश्तों में इन्हें भी फ़िल्टर करना सीखना चाहिए, रिश्तों में इन्हें भी एक लिमिट लगानी चाहिए कि हमें कितना किसी को देना है, क्योंकि ले देना शुरू करेंगे तो लेने वाले तो रुकेंगे नहीं। तो ओवरऑल ये लोग भी बहुत ही प्यारे लोग होते हैं। तो ये ये तो आपकी वो आदतें हैं जो अगर आप कंट्रोल करते हैं तो रिश्ते बच सकते हैं, रिश्तों को बचाया जा सकता है और उसमें आगे चला जा सकता है। मगर मैं ओवरऑल आपको एक टिप देती हूँ कि जब भी आप किसी रिश्ते में हो तो याद रखें, सामने वाले की फ्रीडम छीनना आपके हाथ में नहीं है, सामने वाले के डिसीजंस लेना आपके हाथ में नहीं है, सामने वाले के मूवमेंट क्या होंगे ये आप डिसाइड नहीं कर सकते। तो आपने ये तैयार रहना है कि Love एंड relationship हो या कोई भी रिश्ता एक पार्टनरशिप की तरह चलता है और उसमें चेंजेस आ सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और धन्यवाद मेरे साथ जुड़ने के लिए। सबको शुभकामनाएं। रिश्ते बचाइए और अगर आपके पार्टनर में ऐसी आदत है तो उन्हें ये वीडियो भेजिए ताकि वो सीखे कि उन्हें क्या कंट्रोल करना है। All the best.